Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पढ़ेंगे, Bose and the INA. Box में जो आपको डिटेल्स दी है उस चीज को हम कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो लेक्चर में। अब Bose, सुभाष चंद्र Bose का नाम सुनते से सबसे पहली चीज जो आपके ध्यान में आती होगी वो क्या है? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा। ठीक है, ये जो इन्होंने नारा दिया था, इंटरेस्टिंग बात बताता हूं, ये नारा इंडिया में रह के नहीं दिया था, जब ये मलेशिया में थे तब उन्होंने ये नारा दिया था। अब इस नारे की सिग्निफिकेंस देखो आप, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, मतलब तुम मेरे लिए लड़ो मैं तुम्हें आजादी दिलवाऊंगा। ठीक है, तो अब आप समझ सकते हो कि ये किस चीज में विश्वास कर रहे थे आजादी के लिए। तो कहीं ना कहीं Gandhian principle of non violence से अलग जाके ये बात कर रहे थे। ठीक है, गांधीयन प्रिंसिपल से अलग जाके बात कर रहे थे। तो आप बोल सकते हो कि महात्मा गांधी के साथ में डिसएग्री करते थे। ठीक है, क्या थे इनके मतभेद थे। ठीक है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था लेकिन मनभेद नहीं था। समझना, बहुत अच्छी बात बता रहा हूं। जवाहर सुभाष चंद्र Bose और महात्मा गांधी के बीच में मतभेद था लेकिन मनभेद नहीं था, मतलब डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। बाकी बाय हार्ट अगर देखा जाए तो ये भी देश की आजादी चाहते थे, महात्मा गांधी भी जो चाहते थे देश की आजादी चाहते थे। ये देश के बाहर फॉरेन सॉइल पे जाके, मतलब दूसरे विदेशों में जाके इन्होंने क्या किया, फॉरेन सॉइल्स पे जाके इन्होंने नेशन के लिए सपोर्ट इकट्ठा किया। ठीक है, आर्मी बनाई एक, और बोला कि हम लड़ के हराएंगे। महात्मा गांधी देश में रह के नॉन वायलेंस के थ्रू आजादी दिलवाना चाहते थे। दोनों एक दूसरे की रिस्पेक्ट भी करते थे, बस ओपिनियंस जो थे दोनों के अलग अलग थे और कुछ नहीं। ठीक है, आगे पढ़ेंगे और तो क्योंकि क्या है, हिस्टोरियंस ने जिस तरह से बताया है चीजों को, तो कहीं कहीं पे आप देखोगे कंफ्लिक्ट दिखाया जाता है, सारी चीजें होती है, तो हम एक न्यूट्रल पॉइंट आपको बताते हैं दोनों चीजों में क्या था वो भी मैं समझाऊंगा। अब पूरा इनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है, देखो अगर आप चैप्टर में देखोगे तो एक बॉक्स में कंटेंट देके छोड़ दिया है, लेकिन मैं आपको क्यों पढ़ा रहा हूं, तो इंटेंशनली पढ़ा रहा हूं ताकि History पढ़ो तो ऐसे पढ़ो आप कि आप हर डायमेंशन को देखो। आधी चीजें बता दूंगा वही History समझ लोगे, मजा नहीं आएगा। तो दोनों डायमेंशन देखने की कोशिश किया करो। ठीक है, अब सुभाष चंद्र Bose की कहानी देखते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग, बड़ी थ्रिलिंग। ठीक है, मूवीज भी है, जैसे मूवीज के बाद में आप वेब सीरीज भी देखोगे तो वो देखने पे भी ऐसा लगता है कि हाँ यार इन्होंने क्या क्या कर दिया है जीवन में। ठीक है, देखो क्या है, तो सुभाष चंद्र Bose और रेडिकल नेशनलिस्ट। रेडिकल नेशनलिस्ट शब्द क्या बताता है? रेडिकल नेशनलिस्ट मतलब एक ऐसे नेशनलिस्ट, एक ऐसे राष्ट्रवादी जो रेडिकल मींस में विश्वास रखते हैं, लड़के भिड़ के आजादी चाहिए मतलब आजादी चाहिए। ठीक है, और radical nationalist with socialist learning, मतलब रशिया में जैसे जो सोशलिज्म का प्रिंसिपल होता है, सोशलिज्म क्या होता है कि सभी लोगों को साथ लेके चलना। ठीक है, सभी लोगों को, या फिर जो कह सकते हैं कि इक्वेलिटी वाली बात कि रिसोर्सेज बंटना चाहिए सबके बीच में आपस में, ऐसी सोशलिस्ट लर्निंग मतलब रशियन स्टाइल ऑफ गवर्नेंस जो है तो उससे कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस थे ये, ठीक है। तो a radical nationalist with socialist leanings, he did not share Gandhiji's ideal of ahimsa, ठीक है। गांधी जी का जो नॉन वायलेंस का जो आइडियल था ये उसके साथ में एग्री नहीं करते थे। वाई? तो उनका ये मानना था कि अगर आजादी चाहिए तो लड़के ही लेना होगी, लेकिन रिस्पेक्ट पूरी करते थे। तो इन्होंने ही महात्मा गांधी को रिकॉग्नाइज किया एज फादर ऑफ नेशन, ठीक है। फादर ऑफ नेशन जो है इन्होंने रिकॉग्नाइज किया है महात्मा गांधी को as a father of nation, ठीक। अब वाई तो ये क्यों एग्री नहीं करते थे मैंने बता दिया। तो इनका ये मानना था कि आजादी लड़के ही लेना पड़ेगी, हम नॉन वायलेंस से नहीं ले सकते। लेकिन इसका कतई भी ये मतलब मत निकालना है कि डिसरिस्पेक्ट करते थे, रिस्पेक्ट करते थे महात्मा गांधी की। और, और एक और पॉइंट बताता हूं मैं आपको कि रिस्पेक्ट इतनी करते थे कि इन्होंने जब जो इंडियन नेशनल आर्मी बनाई है ना, आगे बताऊंगा, इन्होंने इंडियन नेशनल आर्मी जो बनाई थी तो उस आर्मी में एक विंग का नाम इन्होंने गांधी ब्रिगेड रखा था। Gandhi brigade, Nehru brigade, Azad brigade, Jhansi Rani brigade, Subhash brigade, तो ऐसी पांच ब्रिगेड्स थी इनकी, ठीक है। तो उनमें एक ब्रिगेड का नाम इन्होंने क्या रखा, गांधी ब्रिगेड रखा। तो रिस्पेक्ट करते थे, बस डिफरेंस ऑफ ओपिनियन था। क्या होता है तो इन जनवरी 1941 सुभाष चंद्र Bose पता है सिविल सर्वेंट थे, 1920 में वो सिविल सर्वेंट बने, ठीक है, फोर्थ पोजीशन मिली थी इन्हें। लेकिन जब जलियांवाला बाग इंसिडेंट हुआ तो कहीं ना कहीं अंदर से वो आ, उनको पूरी तरह से हिला दिया उस इंसिडेंट ने। उन्होंने बोल दिया कि मैं कभी भी ऑनेस्टली काम कर ही नहीं पाऊंगा ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए, तो क्यों मैं ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में काम करूं। उन्होंने रिजाइन कर दिया। सोचो एक इंसान उस समय पे इंडियन सिविल सर्वेंट बनना बहुत मुश्किल था, लंदन जाके इन्होंने इंडियन सिविल सर्विस क्रैक किए, इंडियन सिविल सर्विस क्रैक करने का रिजाइन कर दिया, बोल दिया कि ऐसी नौकरी मैं अपने जूते की नोक पे रखता हूं जिसमें मुझे क्या करना पड़े कि मेरे देश के इंटरेस्ट के अगेंस्ट, मतलब उन्होंने बोला कि मैं कभी भी लॉयल नहीं रह पाऊंगा सर्विस में, क्यों? क्योंकि मेरे अंदर तो नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स है। आते हैं सी आर दास से मिलते हैं, गांधी जी से मिलते हैं, उनकी लीडरशिप में क्या होते हैं ये नेशनल मूवमेंट में ज्वाइन करते हैं, फिर जवाहरलाल नेहरू और उनकी ट्यूनिंग अच्छी बैठती है, सारी चीजें होती है, ठीक है। तो इस तरह से फिर लेकिन लेटर फेज में जैसे देखिए हम तो नाइनटीन फोर्टीज आते आते क्या होता है कि ये वायलेंस या फिर कह सकते हो मतलब लड़के आजादी लेना ज्यादा सिग्निफिकेंट रहेगा। अब क्या होता है, और फिर यहीं पे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाता है, महात्मा गांधी का नॉन वायलेंस था, इनका वायलेंस पे चले गए, ठीक है। अब क्या होता है तो जनवरी 1941 में क्या होता है, ही secretly he secretly left his Calcutta home. अब क्या होता था, इनको हाउस अरेस्ट में रख दिया था। हाउस अरेस्ट में मतलब कि आपको घर के अंदर ही रहना, बाहर नहीं निकल सकते हो, आपकी एक जेल एक तरह से घर के अंदर जेल कर दिया आपकी, तो इन्हें हाउस अरेस्ट दे दिया था। अब ये क्या होता है, लेकिन चकमा देके, ठीक है, वेश बदल के, वेश बदलने में बहुत माहिर थे, बहुत सारे वेश बदले भी आगे बताऊंगा। तो ये चकमा देके कलकत्ता के अपने हाउस अरेस्ट में जो घर में जहां रोक के रखा था इन्हें, बाहर पुलिस रहती थी, निकल गए ये, वहां से निकलते हैं। He went to Singapore, Singapore गए। सिंगापुर क्यों गए तो वहां पे देखो मैं बताता हूं क्या होता है कि जो लड़ाई चल रही थी वर्ल्ड वॉर टू, तो वर्ल्ड वॉर टू में क्या था, दो पावर्स थी, एक्सिस पावर, अलाइज पावर, ठीक है। तो एक्सिस पावर में जैसे जापान, जर्मनी वगैरह जो थे, तो इन्होंने जापान जर्मनी से सपोर्ट लेने की कोशिश करी, मतलब ब्रिटेन की जो अपोजिट वाली टीम थी, दो टीम थी ना, तो अलाइज पावर में ब्रिटेन था, एक्सिस पावर में जर्मनी था। तो जर्मनी जो ब्रिटेन के अपोजिट में जो टीम थी उस टीम से इन्होंने सपोर्ट लेने की कोशिश की। सिंगापुर गए, सिंगापुर में इन्होंने वहां पे अपना काम किया इंडियन नेशनल आर्मी के लिए, ठीक है, वाया जर्मनी। जर्मनी भी गए थे, ये इंटरेस्टिंग चीज सुनो। पहले रशिया गए, इन्होंने सोचा रशिया से सपोर्ट लेता हूं। रशिया ने क्या बोला कि हम तो भैया अलाइस को ज्वाइन कर रहे हैं, तो रशिया क्या हो गया था, ब्रिटेन के साथ मिल गया था। तो उन्होंने बोला कि यार ये तो आ, हमारा साथ नहीं देगा रशिया, तो ब्रिटेन के साथ मिल गया है। तो फिर ये रशिया के बाद में जर्मनी गए, ठीक है, वाया जर्मनी। अब जर्म, जर्मनी जब जाते हैं तो हिटलर से भी मिलते हैं, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीजें हैं। हिटलर से मिलते हैं, हिटलर से अपना नाम बदल के मिलते हैं। और ये हिस्ट्री में ऐसे क्या है बहुत सारे, अब देखो ये क्लेम्स हैं, प्रूफ भी हुए ना, और कुछ लोग इसको इससे डिसएग्री भी करते हैं। बाकी जिस तरह से आ, कह सकते हैं फेमस हिस्टोरियंस लिखते हैं, मैं उस तरह से बता रहा हूं कि जर्मनी में हिटलर से मिलते हैं, हिटलर से मिलने के बाद में ये वहां पे रेडियो स्टैब्लिश करते हैं, मतलब रेडियो कनेक्शन। तो आजाद हिंद रेडियो जो चलता था तो उसका कहीं ना कहीं जर्मनी में कंट्रीब्यूशन रहा है। अब उस रेडियो के थ्रू लोगों को क्या करते थे, अपने मैसेज पहुंचाते थे। फिर इन सारे लोगों से मिलने के बाद में जापान के सपोर्ट के साथ में, ठीक है, जापान के सपोर्ट के साथ में वो आजाद हिंद फौज, ठीक है, और दी इंडियन नेशनल आर्मी, इसे स्टैब्लिश करते हैं। वाई अभी आजाद हिंद फौज फौज क्यों बनाई? तो जैसे जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर होते हैं ना, कि हमारे इंडियन सोल्जर्स थे जो ब्रिटेन की तरफ से लड़ रहे थे, और इंडियन सोल्जर्स को ने क्या कर दिया, सरेंडर कर दिया, किसके अगेंस्ट में, जैसे जापान के अगेंस्ट में। तो जापान ने क्या करा, उन लोगों को मारा पीटा कुछ नहीं इंडियंस को, उल्टा सुभाष चंद्र Bose ने क्या बोला कि अब अभी तक ब्रिटेन के लिए लड़ रहे थे, अब ये तुम्हारे लिए लड़ेंगे, मतलब जापान के लिए लड़ेंगे, हम मिलकर अब क्या करेंगे, ब्रिटेन को हराएंगे। तो ऐसी प्लानिंग कर ली उन्होंने कि जो हमारे सोल्जर्स क्विट कर चुके थे जापान के सामने, तो उन सोल्जर्स को जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर है, अब जापान के अंडर में आ गए वो सोल्जर। तो सुभाष चंद्र Bose ने ऐसी ही सेटिंग करी पूरी कि जापान से बोला कि ये सोल्जर्स से अपन एक आर्मी बनाते हैं और यही सोल्जर अब ब्रिटेन के अगेंस्ट में लड़ेंगे। पहले ब्रिटेन के लिए लड़ रहे थे, ब्रिटेन के अगेंस्ट में लड़ेंगे, चिंता मत करो, ठीक है। तो आजाद हिंद फौज, इंडियन नेशनल आर्मी बनती है ऐसे, और जिसका मोटिव क्या रहता है, to free India from British control, ठीक है। तो इन्होंने इंडियंस को लेके जो कहते हैं ना इंडियन नेशनल आर्मी जो है, तो उसे खड़ा किया। फिर क्या होता है, तो अब 1944, 1944 में क्या होता है, the Indian National Army tried to enter India through Imphal and Kohima but the campaign failed. अब देखो ये चीज समझने वाली है यहाँ पे। मैंने आपको अभी तक क्या बताया कि अब जापान के साथ में मिलकर इंडियन नेशनल आर्मी बनाई है, जो प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे, मतलब जो लड़ाई में हारे हुए सोल्जर्स थे, उन सोल्जर्स के साथ मिलकर अब ये अटैक करने वाले इंडिया पे। इंडिया पे क्यों अटैक करेंगे, इंडिया तो अपना देश है। तो इंडिया में जो पावर में थे कौन लोग, ब्रिटिश, ठीक है, तो उन लोगों को हराना चाह रहे थे ना, तो उन लोगों के ऊपर अटैक करने की प्लानिंग कर ली पूरी, तय कर लिया गया कि अब हमें क्या करना है, इन्हें हराना है। अब जब इन्हें हराना है तय करा, तो ये क्या करते हैं, जैसे अगर आप देखोगे तो ये इंडिया है, ठीक है, ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स है, तो यहाँ पे इम्फाल कोहिमा जो है, तो north eastern states, Manipur Mizoram जो है, तो इन एरिया से घुसने की कोशिश करेंगे। एक हेडक्वार्टर इन्होंने रंगून में बना के रखा था, म्यांमार में। अब ये यहां से एंटर करेंगे इंडिया में, ठीक है, यहां से Indian National Army along with Japanese army, Japanese troops जो है, तो जापान यहां कहीं दूर था तो सबको हराते हराते, सिंगापुर मलेशिया वगैरह सबको हराते हराते जापान जो है ये बॉर्डर पे बैठे थी जापानीज ट्रूप, और जापान किसके अगेंस्ट में था? ब्रिटेन के अगेंस्ट में लड़ रहा था, टीम बी में था ना, जर्मनी वाली टीम में जापान। तो उन्होंने तय कर लिया कि अब हमें इंडिया में एंटर करना है, ठीक है, और उनके साथ में इंडियन नेशनल आर्मी भी घुसने वाली है सुभाष चंद्र Bose की। लेकिन फिर क्या होता है कि ये कैंपेन फेल हो जाती है। दो कारण है, मेन दो कारण मैं जो आपको बताता हूं, बहुत सारे कारण है कि अब जापानीज ट्रूप्स और इंडियन ट्रूप्स के बीच में प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी। जो इंडियन ट्रूप्स थे इंडियन नेशनल आर्मी की, तो उनको क्या किया जाता था, उनके साथ में बहुत डिस्क्रिमिनेशन किया जा रहा था खाने के मामले में, गुड्स के मामले में, सारे चीजों के मामलों में। तो जापानीज ट्रूप्स और इनके बीच में तालमेल नहीं बन पाया। और अगली चीज मानसून जो था, तो यहाँ पे क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में बहुत बारिश होती, समझ में नहीं आ रहा था, फ्लड्स वगैरह सारी चीजें, तो वो कैंपेन फेल हो जाता है। और उल्टा ब्रिटेन क्या करती है, जापानीज आर्मी को यहाँ पे हरा देती है, ठीक है। तो ये जो पूरा इंसिडेंट होता है, जैसे यूएसए जब एंटर करता है तो जापान उधर परेशान होने लगा, अपने अपने देश को बचाने में लगा हुआ था जापान, तो फिर वो इस कैंपेन को रोक दिया जाता है। तो ये इम्फाल या फिर जो कोहिमा कैंपेन था वो फेल हो जाता है, ठीक है। लेकिन एफर्ट्स लगाए थे, अगर होता तो शायद हमें 1944 में आजादी मिल जाती अगर कैंपेन सक्सेसफुल हो जाता तो, ठीक है। तो ये कंट्रीब्यूशन था। अब आप कैसे नेग्लेक्ट कर सकते हो कि इन्होंने आजादी में कंट्रीब्यूट नहीं किया किया, ठीक है। जय हिंद का जो नारा होता है वो सुभाष चंद्र Bose ने दिया, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये नारा भी सुभाष चंद्र Bose ने दिया। ये सारी चीजें। अब क्या होता है कि जब जैसे ये कैंपेन क्यों फेल हुआ मैंने आपको समझा दिया। अब आगे देखो क्या है, the INA members were imprisoned and tried. तो अब जो कैंपेन फेल हो जाता है, अब ब्रिटिश वापस अरेस्ट कर लेते हैं इंडियन नेशनल आर्मी के सोल्जर्स को। तो जो सोल्जर्स पहले आर्मी के लिए लड़ रहे थे वो जापान ने अरेस्ट किया, अब वो जापान के बाद में इधर ब्रिटेन के लिए लड़ रहे थे, अब ब्रिटेन ने अरेस्ट कर लिया। तो अब जो इंडियन नेशनल आर्मी के मेंबर्स थे, दे वर इम्प्रिजन्ड एंड टायर्ड, ठीक है। तो अब उन्हें पकड़ लिया गया ना जब फेल्ड अटेम्प्ट में, तो अब उनके ऊपर क्या चलाया गया, मुकदमा चलाया गया। दे वर टायर्ड मतलब ट्रायड मतलब क्या होता है कि ट्रायल चलाना, उनके ऊपर केस चलाना, उनके ऊपर मुकदमा चल रहा है। तो अब देखो क्या हो रहा है। अब आप बोलोगे सुभाष चंद्र Bose कहाँ गए, तो अब यहीं से मिस्ट्री है वो पूरी, ठीक है। आज भी हम उस चीज में कंफ्यूज हैं। लोग कहते हैं कि वो जब वापस जा रहे थे एयर क्रैश में आ, मतलब एरोप्लेन क्रैश हो गया उनका, उनकी डेथ हो गई है। कोई बोलते हैं नहीं है आ, और कुछ कहानी इसके पीछे, तो तरह तरह की कॉन्स्पिरेसीज हैं, ठीक है। आ, बाकी जो वाइडली एक्सेप्टेड है वो क्या है कि एयरप्लेन क्रैश हो जाता है उनका, उनकी डेथ हो जाती है, शहीद हो जाते हैं वो, ठीक है। अब लेकिन जिन लोगों को अरेस्ट किया गया था, जो इंडियन नेशनल आर्मी के जो मेंबर्स थे, चार पांच हजार जो सोल्जर्स थे, तो people across the country from all walks of life participated in the movement against the INA trial, ठीक है। तो ये जो इंडियन नेशनल आर्मी के सोल्जर्स के ऊपर मुकदमा चलाया जा रहा था ना, तो हमारे देश के अलग अलग हिस्सों से लोगों ने पार्टिसिपेट किया, बोला नहीं यार आर्मी हमारे लिए आजादी के लिए खड़ी थी और अब इनके ऊपर मुकदमा चल रहा है, हमें बचाना होगा। तो इनके ट्रायल्स जो थे, इनके ऊपर जो मुकदमा चल रहा है उसके अगेंस्ट में प्रोटेस्ट हुआ हमारे देश में जगह जगह, ठीक है। So this was all about Indian National Army and Subhash Chandra Bose, ठीक है। कभी फुर्सत मिले तो पढ़ना इनके बारे में और बहुत सारी चीजें, बड़े इंटरेस्टिंग आपको फैक्ट्स फिगर्स जानने को मिलेंगे, किस तरह से, मतलब आप देखते हैं ना इंडिविजुअल की पोटेंशियल कहां तक है, तो मैं कहूंगा पोटेंशियल इन्फिनिटी तक है। आप जितना कर सकते हो उतना कर सकते हो, उस चीज का एग्जाम्पल इन्होंने सेट किया है, ठीक है। बहुत सारे लीडर्स थे ऐसे, क्लियर। तो this was all about Bose and INA, ये छोटा सा टॉपिक था, बहुत सारी चीजें बताई मैंने, I hope you enjoyed it. इसी के साथ हमारा ये वाला टॉपिक भी कंप्लीट होता है, क्लियर। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में जो चैप्टर का लास्ट टॉपिक है हमारा, कौन सा, तो अब लास्ट टॉपिक में हम इंडिपेंडेंस, पार्टीशन, वो वाला पूरी चीजें देखने वाले हैं, क्लियर है। लास्ट टॉपिक कंप्लीट करेंगे, इसी के साथ हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फाइन, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.